घेलो गूंड्मोंडेंग अभ्रिवन तो आज इकां हम लोगों का para parce ग्रियाएं के वारे में इसके बारे में उपाफ़ चाइए अवीक्रियाएं जिसका इंगलिस होता है मेरů टा बोलिज्म से किसको करते हैं तो हमारे सरीर में होने वाली रसाइन अभी क्रियाओं को मेटावलिज्म एक्टिविटी या उपाप चाई क्रियाएं कहा जाता है है ना हम जानते हैं कि हमारा फरीर में हर्दम तो उसी क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं उपाप चाई अभी क्रियाएं तो देखेंगे इसमें कि उपाप चाई अभी क्रिया जो है यह मुखी रूप से कितने प्रकार के होते हैं दो प्रकार के कौन कौन सब एक है एनाबोलिज्म एक्टिविटीज जिसका हिंदी होता है उप चाई अभी क्रियाएं और दूसरा क्या है केटाबोलिज्म एक्टिविटीज जिसका होता है अब चाई अभी क्रियाएं अब जो है एनाबोलिज्म एक्टिविटीज क्या है चोटा चोटा अभियव मिल करके एक बड़ा अभियव का निर्मान करता है उस प्रकार के अभिक्रिया को क्या कहा जाता है इना बोलिज्म का निर्मान करता है उसे कहा जाता है यह जाम पन में क्या दिए है प्रकास तो इसमें होता क्या है कि प्रकास तो यह कों सा गैफ लेते हैं CO2 CO2 लेते हैं उसके बाद जड के द्वारा H2O लेते हैं जल और यह सुर्य की प्रकास की उपफ्थिती में क्लोरोफिल के द्वारा क्लोरोफिल के द्वारा यह क्या बनाता है यह उपत्पाद के रुप में C6H2LO6 प्रकास पर्पादत में आने के बाद यह रसाइनिक और या केमिकल इनर्जी में और अधोने के बाद वह उर्जा जो है जल को दो भगों में तोड़ देता है किसमें और और यह और विमुक्त हो जाता है और यह हैट्रोजन कारवन डाइयोकसाइड से मिलकर क्या बनाता है तो इस प्रक्रिया में हम लोग देखें और साथ ही साथ जिस समय जल दो भाग में तुरता है कुछ मात्रा में वास्प के रूप में भी क्या होता है बाहर निकलता है और चूटा चूटा पदार्थ है अवर या यह चोटा है तो चोटा चूटा तो चोटा पदा निर्मान की अधिल के अंदर इसे अभी क्रिया को क्या कहते हैं एक क्रिविटीज क्या कोई दिक्कत भूं अब तो इसमें क्या है कि छोटा छोटा पदार्थ मिल करके बड़ा-पदार्थ का निर्मान किया अब जैसे कैई छोटा जोड़ करके एक मिनास की तो उसी तरह से तो यह जो तो हम लोग जानते हैं कि अब तो यहां पर छोटा छोटा पदार्थ मिल करके बड़ा पदार्थ का निर्मान किया लेकिन कुछ अभिक्रिया हमारे फरीर में ऐसा भी होता है जो कि बड़ा पदार्थ को अबिगटित करके चोटी पदार्थ का निर्मान कर लेते हैं या तोड़ देते हैं तो वही है कि वे अभिक्रिया हैं जिसमें सरीर या कूसी का हैं इना के अंदर जटील अभिव अना complex component और शीक्रित होकर या विगत्रित होकर इसका निर्मान करता है ना simple components का या सरण अभियव का निर्मान करता है उस अभिक्रिया को या उस क्रिया को हम क्या कहेंगे कैसे स्वसन होगा तो सवसनु में हम लोग जानते हैं कि इसमें क्या होता है कि अब जो यहां पर गुल कोज बना यह सेल के अंदर मैटोपरीया में उपक्तित होता है है यहां जाकर के सेल के अंदर मैटोपरीया में परसी мед Infilt हो गया अब हम लोगों का बोड़ी में गलाइकोजेन के रूप में इस्टोर होता है तो उस गलकोजी को उस गलकोजी को जब हम लोग स्वसन की किर्या करते हैं तो सारे गैस के साथ भख आगे बढ़ करके यह बलड में मिलता है और प्रतियत सेल तक पहुजता और सेल में यह आउक्सीजन जाकर के सेल में उपफित इंजाइम की सहयता से यह ऑक्सीजन गुलुकोज को भी घटित कर देता है यह ऑक्सीक्रित कर देता है और जिसके परिनाम स्वरूप यह गुलकोज टूट करके क्या बनाता है यह गुलकोज टूट करके CO2 बनाता है H2O बनाता है और काफी अधिक मात्रा में ATP भी बनाता है तो यह गुलकोज टूटा बड़ा पदार्थ टूटा तो बड़ा पदार्थ चूटने के बाद यह क्या करता है कि छोटा छोटा पदार्थ का निर्मान किया यह ATP का निर्मान काफी अधिक माक्रा में होता है और यही ATP का यूज हम लोग अपने देनिक जीवन में करते हैं इसको इसको करने के लिए हम लोग इसमें कुछ नहीं लगाएंगे और इसको छोड़ करके बांकी सबमें यह बैलेंस हो गया उसी तरह से इस साइड में जो देखें हम लोग पहलावला जन्मी क्या करेंगे सबसे बड़ा पडारत है हम लोग के मिश्टरी में पढ़ते हैं कि जो जितना क्लिष्ट है उसको उतना पहले बैलेंस करना है तो गुलकोज बढ़ा है सिसको छोड़ देंगे उसके बाद है और यहां टो इस तरह से इसमें भी सब कुछ है तो इस तरह से हम लोग कुछ देखें कि यहां जो है बड़ा पदार्त था आना अब यह जो मकान बनाए थे इस मकान को तोड़ करके हम झोटे-चोटे खंड़ों में विभख्थ कर देंगे Why बिनास्तकारी भी तो 시स लिए इस अविक्रिया को बिनास्तकारी अभिक्रिया भी कहा जाता है तो इसमें कि देखें अच्छितो में किसको चाहता है उपक्रिया प्रकार के कौन-कौन-कौन-कौन-क्ताबुलिज्म किसको कहा जाता है परीर के अंदर होने वाली आना या फरीर के अंदर जो भी क्लिया होता है जिसमें अब कई सारा फरल अब घटक मिल करके जटील अब घटक का निर्मान करता है उसे हम क्या पाते हैं एक्टिविटी तो एक्जम्पल में क्या जाएगा कि कारवन डायोकसाइड और जल जो है सुरी की प्रकास और क्लोरोफिल क्यूपसिती में क्या बनाया और अक्सीजन तो यह गुलकोज इंसम्पे तुलना में ज्यादा जटील है तो छोटा-चोटा पदार्थ मिल करके जटील पदार्थ का निर्मान किया इस लिए इस अभिक् अभी कहा जाता है क्या कोई दिक्कतियों तक उसके बाद दूसरा है अब चाहिए अभिक्रियाएं के टाबुलिजम एक्टिविटीज तो इसमें देखें कि वे अभिक्रियाएं जिसमें शरीर या कुशी करके अंदर जटील अभियग है ना बड़ा पदार्थ है ना तो इसके अंतरगत कुण क्रिया आएगा स्वसंन का लोग यहां देख लिए कि बड़ा पदार्थ था यहां तूट करके क्या किया चोटा चोटा पदार्थ का निर्वान किया तो इसलिए इस क्रिया को क्या कहा जाता है तो यह रहा हम लोगों का उपाप चाहिए अभी क्रिया आए तो आज यह तक रहने जाते हैं पिरें अगले क्लास में बड़ा कर दो कि अब कर दो